नमस्कार, पर्दाफाश देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज पर्दाफाश में बात करेंगे congress के hindu विरोधी अभियान की। एक के बाद एक congress के नेता धर्म की राजनीति कर वोट बैंक बटोरने के लिए गंदी राजनीति का खेल खेल रहे हैं। जी हां, आजादी के बाद से भारत पर सबसे ज्यादा राज करने वाली सियासी पार्टी congress का चरित्र हर रोज मैला होते जा रहा है। कभी हिंदुओं के खिलाफ प्रोपेगेंडा तो कभी संविधान और न्यायपालिका के खिलाफ सियासी रणनीति, कभी सेना पर सवाल तो कभी हिंदुस्तान से बगावत और पाकिस्तान से गठबंधन जैसी करतूत को अंजाम देकर कांग्रेसी नेताओं ने देश विरोधी राह को अपना लिया है। तभी तो उनके नेता hindu देवी देवताओं के बारे में ऐसी ऐसी बातें करते हैं जो खून खौला देती हैं। जहां एक तरफ तो congress के नेता सुधाकरन ने भगवान श्री राम और माता सीता का अपमान किया, तो वहीं राजस्थान सरकार में स्वास्थ्य मंत्री Parsadi Lal Meena ने भगवान राम की तुलना rahul gandhi से की है। मुस्लिम तुष्टिकरण के नाम पर congress हमेशा से hindu विरोध की मानसिकता से ग्रसित रही है। नेहरू खानदान शुरू से ही हिंदुओं से नफरत करता रहा है और हिंदुओं को तोड़ने का प्रयास करता रहा है। congress के पास hindu विरोधी होने का लंबा इतिहास रहा है। न तो congress अपनी गंदी राजनीति से बाज आ रही है, न hindu पर हमला कम हो रहा है। पहले शुरू करते हैं सुधाकरन के बयान से। congress के नेता hindu देवी देवताओं का उपहास उड़ाने का कोई मौका नहीं छोड़ते। इसी कड़ी में एक नया नाम सुधाकरन का जुड़ गया है। वैसे तो केरल प्रदेश congress समिति के अध्यक्ष सुधाकरन अक्सर अपने अजीबोगरीब बयान को लेकर सुर्खियों में रहते हैं, लेकिन इस बार तो उन्होंने भगवान श्री राम का अपमान किया है। उन्होंने एक अखबार को दिए गए इंटरव्यू में न सिर्फ भगवान राम, मां सीता और लक्ष्मण का अपमान किया, बल्कि रामायण में वर्णित तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया। दरअसल उन्होंने the new Indian express अखबार को एक इंटरव्यू दिया था। एक सवाल में उनसे पूछा गया था कि दक्षिण केरल और मालाबार के नेता कैसे अलग हैं, तो उन्होंने कहा कि हाँ, ऐतिहासिक रूप से अंतर है। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। भगवान राम रावण का वध करने के बाद अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ पुष्पक विमान से आ रहे थे। जब विमान केरल के दक्षिणी क्षेत्र से गुजर रहा था, लक्ष्मण के मन में राम को समुद्र में धकेलने और सीता के साथ जाने का विचार आया, लेकिन जैसे ही वो थिरसूर पहुंचे उनका विचार बदल गया। इस पर भगवान राम ने उनके कंधे पर थपथपाते हुए कहा था कि उन्होंने लक्ष्मण के मन को पढ़ लिया था और ये उनकी यानी लक्ष्मण की नहीं बल्कि उस भूमि की गलती थी। उनके बयान के व्यापक रूप से आलोचना हुई, उन्हें अपना बयान वापस लेना पड़ा।
सुधाकरण ने बयान वापस लेते हुए कहा कि ये मालाबार क्षेत्र में एक प्रचलित कहानी है जिसे सुनकर वो बड़े हुए हैं। उन्होंने कहा, मैंने जो कहानी सुनी थी उसी को सुनाया, मेरा मकसद किसी को ठेस पहुंचाना नहीं था। वहीं बीजेपी के आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय ने 18 अक्टूबर 2022 को कांग्रेस के हिंदू विरोधी मानसिकता पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि एक राज्य केरल, जहां से कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi सांसद हैं और अपनी भारत जोड़ो यात्रा के लिए अधिकतम समय बिताया है, वहां के प्रदेश अध्यक्ष ने भगवान राम, मां सीता और लक्ष्मण का अपमान किया। ये किस तरह के हिंदुओं से नफरत करने वाले लोग कांग्रेस के शीर्ष पदों पर बैठे हैं या यही उनकी योग्यता है? कांग्रेस के हिंदू विरोधी एजेंडे की लिस्ट तो काफी लंबी है, लेकिन हाल ही में दिए गए बयानों पर ही नजर डालें तो राजस्थान सरकार में स्वास्थ्य मंत्री Parsadi Lal Meena ने एक बार फिर विवादित बयान दे डाला। Parsadi Lal Meena ने कांग्रेस नेता rahul gandhi की तुलना भगवान श्री राम से कर डाली। उन्होंने कहा कि भगवान राम अयोध्या से लंका तक पैदल गए थे। भारत जोड़ो यात्रा कर रहे rahul gandhi कन्याकुमारी से कश्मीर तक पैदल जाएंगे। ऐसे में वो भगवान राम से भी अधिक पैदल चलेंगे। मीणा के इस बयान पर बीजेपी ने कहा है कि राहुल की भगवान राम से तुलना गलत है, जनता सब देख रही है। दरअसल राजस्थान की गहलोत सरकार में मंत्री Parsadi Lal Meena को दौसा जिले के लालसोट कस्बे में बगड़ी गांव में सीएचसी भवन समेत कई अन्य योजनाओं का शिलान्यास करने पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि rahul gandhi 3500 किलोमीटर की पैदल यात्रा कर रहे हैं और वो भगवान राम से ज्यादा पैदल चल रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि त्रेता युग में वनवास के समय भगवान राम ने भी इतनी लंबी यात्रा नहीं की थी। बकौल कांग्रेसी मंत्री, भगवान राम अयोध्या से श्रीलंका तक पैदल गए थे और उसे भी ज्यादा rahul gandhi की ये ऐतिहासिक पदयात्रा जो कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक जाएगी। उन्होंने कहा कि देश में जैसा माहौल है, सांप्रदायिकता का वातावरण बन गया है, उसमें rahul gandhi देश जोड़ने का काम करने वाले हैं। साथ ही बयान दिया कि इतनी लंबी पदयात्रा न कभी निकली और न आगे कोई निकाल पाएगा। कभी हिंदू विरोधी एजेंडा तो कभी पाकिस्तान की वकालत, आए दिन कांग्रेस देश विरोधी कामों में आगे चल रही है। कहने को तो कांग्रेस भारत की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी है, लेकिन जब गुणगान की बात आती है तो कांग्रेसियों को पाकिस्तान अच्छा लगने लगता है। ऐसे कई उदाहरण मौजूद हैं। shashi tharoor ने अपने पाकिस्तान प्रेम का बार-बार प्रदर्शन किया है। कांग्रेस नेता shashi tharoor ने पाकिस्तानी मीडिया से बातचीत की और भारत की बुराई तक कर दी थी। इतना ही नहीं, उन्होंने कोरोना मामले में भारत की स्थिति को पाकिस्तान से खराब बताया था, साथ ही पाकिस्तान की तारीफ भी की थी।
shashi tharoor का जमातियों से प्रेम भी जग जाहिर है। shashi tharoor ने तबलीगी जमात भारत में पीड़ित को बताया है और कहा कि कोरोना से बेहतर तरीके से निपटने पर हमें पाकिस्तान से जलन हो रही है। मुस्लिम होने की वजह से तबलीगी जमात को निशाना बनाया गया। विकास को लेकर shashi tharoor ने चीन की तारीफ की थी, दूर क्यों जाए, भारत जोड़ो यात्रा पर निकले rahul gandhi की ही बात करें तो congress नेताओं में सबसे पहले rahul gandhi की बात बताते हैं। उन्होंने आतंकी मसूद अजहर को मसूद अजहर जी कहा था। वहीं उनके चहेते नेता नवजोत सिंह सिद्धू ने पाकिस्तान के पीएम इमरान खान को फरिश्ता बताया था। दिग्विजय सिंह की बात करें तो दिग्विजय सिंह ने तो आतंकी हाफिज को हाफिज साहब तक कह दिया था। इसके अलावा congress नेता बी के हरिप्रसाद ने यह आरोप लगाया था कि पुलवामा हमला मोदी और पाकिस्तान के बीच मैच फिक्सिंग है। वहीं मणिशंकर अय्यर ने कहा था कि भारत पाक के बीच बातचीत तभी आगे बढ़ेगी जब मोदी पीएम पद से हटेंगे। congress party को हिंदुओं की भावनाओं की कतई चिंता नहीं, इसलिए कांग्रेसी नेता उदित राज ने यह सवाल उठा दिया था कि कुंभ का आयोजन सरकारी खर्चे से क्यों? जिस जिन्ना की लगाई आग में हजारों हिंदू मुस्लिम जलकर खाक हो गए, उसी जिन्ना प्रेमी गैंग के नेता बिहार चुनाव में भी पहुंच चुके हैं। congress ने बिहार के जिले सीट से मशहूर अहमद उस्मानी को उम्मीदवार बनाया था। ये वही मशहूर हैं जिसने 2018 में अपने जिन्ना प्रेम का खुलेआम एएमयू में प्रदर्शन किया था। इतना ही नहीं, पूरी दुनिया को पता है कि मुंबई हमले में पाकिस्तान का हाथ है। आतंकी संगठन ने खुद माना, लेकिन फिर भी दिग्विजय सिंह ने कहा था कि मुंबई हमले में आरएसएस का हाथ है। दुनिया भले इधर से उधर हो जाए, लेकिन अपनी राजनीति चमकाने के लिए सियासी ठेकेदार कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार बैठे रहते हैं। खास तौर पर congress के कुछ महानुभाव जिन्हें भारत से न जाने कौन सी परेशानी और पाकिस्तान से न जाने कौन सा लगाव है। congress party की ऐसी सियासत का नजारा देखकर जुबान से एक ही शब्द निकलता है, लानत है। तो ये था congress का हिंदू विरोधी एजेंडे का पर्दाफाश। आज के लिए पर्दाफाश में इतना ही। कल नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.